साल 2018 में एक विप सिरीज आई जिसका नाम था मिर्जापुर। ये क्राइम ट्रीलर सिरीज थी ऐसा नहीं था किस से पहले कभी इस जॉनर की कोई सिरीज ना आई हो लेकिन मिर्जापुर ने OTT की दुनिया में तहल का मचा दिया। मेकर्स ने कभी भी नहीं सोचा होगा कि कालीन भाई या गुड़ू, बबलू और मुन्ना का किरदार इतना बड़ा हो जाएगा। लोग कुछ दिनों तक इस सिरीज के नशों में रहे कटर फैन बेस बन गया और फिर उसका दूसरा और तीसरा सीजन भी आया। अब दिवाली से ठीक पहले मेकर्स ने बहुत बड़ा बम थोड़ा है। उन्होंने मिर्जापुर की फिल्म अनाउंस कर डाली है जिसका पहला टीजर आ गया है। उस बने कमपाउंडर यानि अभिशेग भैनर जी फिल्म में दिखाई देंगे। टीजर की शुरुआत होती है पंकस्त्री पार्ठी की आवाद से वो कहते हैं कि गद्धी का महतोय तो आप जानते ही हैं। सम्मान, पावर, कंट्रोल आपने भी मिर्जापूर अपनी अपन लेना हमारी USP है, अब जो है सारा खेल बदल दिये हैं, क्या है कि अब मिर्जापूर आपके पास नहीं आएगा, आपको मिर्जापूर के पास आना पड़ेगा। फिर होती है मुन्ना भया के एंट्री जो किसी सिनमा हॉल के बालकनी में खड़े हुए कहते हैं कि हिंदी फ अंत में पंकस्त्रिपाठी का किरदार कहता है कि अब भौकाल भी बड़ा होगा और परता भी बागी अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि मेकर्जस कहानी को तीन से साड़े तीन घंटे में कैसे समेटते हैं वेब सिरीज का ये फाइदा होता है कि वहां समय की कमी नहीं ह होती और अब ये देखना बेहद इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि किस तरीके से मेकर्ज अब इसे बड़े परते पर दिखाने की कोशिश करते हैं मेकर्ज को उतने ही घंटे में पूरी कहानी रैप अप करनी पड़ती है ये जिरेक्टर गुरमीत सिंग के लिए चालेंज किया क्या मूर लेगी क्या सिरीस की कहानी को कंटीनियो किया जाएगा या कोई नई कहानी बनेगी इस पर कोई भी जानकारी नहीं मली है ये कब तक आएगी कब तक बनेगी इस पर भी कोई जानकारी नहीं है बस तै तो ये है कि साल दोहजार 26 में ये बड़े पर रिलीस कि जो भौकाल इसने OTT पर टाइट किया था वही जादू फिर से बड़े परदे पर चलता है या नहीं तो दोस्तों आप हमें कमेंट्स में बताइए कि आप मिर्जापुर्ग की फिल्म को थियेटर में देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं और बॉलेवर्ट से ऐसे ही चटपिडी खबरों के लिए बने रहे हमारे चानल के साथ